Hello everyone, welcome back to our channel A to Z medicines. आज हम Emergency contraceptive pills के बारे में बात करेंगे। Emergency contraceptive pills को Unwanted 72, Ipill, Preventol, no will pill के नाम से कॉमनली जाना जाता है। दो टाइप्स के contraceptive pills होते हैं, पहला regular contraceptive pills और दूसरा Emergency contraceptive pills. आज हम सिर्फ Emergency contraceptive pills के बारे में जानेंगे। तो आइए जानते हैं ये पिल काम कैसे करती है। ये पिल कॉमनली तीन तरीके से काम करती है। पहला, ये एग के रिलीज़ होने को रोकती है। दूसरा, स्पर्म और एग को मिलने से रोकती है। तीसरा, अगर ऑलरेडी स्पर्म और एग मिल चुके हैं तो उनको यूट्रस में अटैच होने से रोकती है। यानी कि ओवरऑल ये पिल अनवांटेड प्रेगनेंसी को होने से रोकती है। ये अब जानते हैं इस पिल को हमें kab lena chahiye. जितना भी पॉसिबल है
अनप्रोटेक्टेड रिलेशन या इंटरकोर्स के बाद।
हमें जल्द से जल्द मेडिसिन ले लेनी चाहिए। इसका रिकमेंडेड टाइम है 72 आवर्स, यानी कि
अनप्रोटेक्टेड रिलेशन या इंटरकोर्स के बाद।
बहत्तर घंटे या फिर तीन दिन के भीतर भीतर हमें इस पिल को खा लेना चाहिए। इस दौरान लेने से यह 90% से भी ज़्यादा इफ़ेक्टिव हो सकती है। Emergency contraceptive medicine काफ़ी सेफ़ मेडिसिन मानी गई है, लेकिन इसके कुछ कॉमन side effects दिखाई दिए हैं, जैसे कि सर दर्द, उल्टी होना, घबराहट होना, पेट दर्द या फिर एसिडिटी की दिक्कत होना। एंड इसलिए हम रिकमेंड करते हैं कि इस मेडिसिन को खाली पेट ना ले तो अच्छा है। आइए अब जानते हैं Emergency contraceptive pill का हमारे periods पे या फिर मेंस्ट्रुअल साइकिल पे क्या इफ़ेक्ट है। कई बार क्या होता है, जो हमारी periods या फिर मेंस्ट्रुअल साइकिल है वो डिस्टर्ब हो जाती है और पिल लेने के एक हफ्ते बाद या फिर एक हफ्ते के अंदर अंदर हमें थोड़ी बहुत ब्लीडिंग दिखाई देती है या फिर हमारे periods एक दो दिन आगे पीछे हो जाते हैं, जो कि एक दो महीने बाद नॉर्मल सेटल हो जाने चाहिए। यदि आपका period बहुत हैवी हो रहा है या फिर बहुत पेनफुल है या फिर बहुत टाइम तक नहीं आया है तो आपको अपने डॉक्टर से मिल लेना चाहिए। और एक और चीज़ का आप विशेष ध्यान रखें कि कभी-कभी इमरजेंसी पिल लेने से ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है, पर अगर हम उस इमरजेंसी पिल को रेगुलर बेसिस पे लेते हैं तो हमें दिक्कत हो सकती है। उससे हमारी ओवल्यूशन साइकिल यानी कि एग फॉर्मेशन डिस्टर्ब हो जाता है और उससे हमें फ्यूचर में प्रेग्नेंट होने में दिक्कत हो सकती है।
तो आइए अब कुछ और ज़रूरी बातें जान लेते हैं। एक ही बारी में दो मेडिसिन लेने से कोई फ़ायदा नहीं है, या फिर ऐसा नहीं है कि उससे इफ़ेक्टिवनेस और ज़्यादा बढ़ेगी, बल्कि उससे उसके side effects बढ़ने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। और इसके अलावा अगर पिल लेने के बाद आपके पेट में बहुत ज़ोर से दर्द होता है तो आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। और अगर जो आपका रेगुलर period है वो पिल लेने के बाद एक हफ्ते से ज़्यादा डिले हो रहा है तो भी आपको अपने डॉक्टर से मिल लेना चाहिए। और लास्ट में एक और इम्पॉर्टेंट बात, ये Emergency contraceptive pill pregnancy में नहीं लेनी चाहिए। तो ये थी Emergency contraceptive pill के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन। उम्मीद करती हूँ आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। और थैंक्स फॉर वॉचिंग।